नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम है setram और आप देख रहे हैं Growth Farmer यूट्यूब चैनल। एक और नए वीडियो में आपका दिल से स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम आपको बताने वाले हैं caldan 50 sp के बारे में, जो कि धानुका कंपनी की आती है। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे caldan 50 sp का टेक्निकल क्या होता है, caldan 50 sp का अल्टरनेटिव क्या होता है, caldan 50 sp का मोड ऑफ एक्शन क्या है, caldan 50 sp किस किस इंसेक्ट को मारता है, caldan 50 sp को आप किस किस फसल में स्प्रे कर सकते हैं, caldan 50 sp की स्टेज और कॉम्बिनेशन क्या है, caldan 50 sp की डोज और प्राइस क्या है, caldan 50 sp की रेन फास्टनेस और रेसिड्यूअल एक्टिविटी क्या है, इन सब के बारे में अभी कंप्लीट जानकारी आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें, इसकी बिल्कुल ना करें। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं caldan 50 sp। इसमें टेक्निकल के बारे में बात करें तो इसमें टेक्निकल होता है cartap hydrochloride 50% डब्ल्यू पी। डब्ल्यू पी मतलब वेटेबल पाउडर फॉर्म में होता है, मतलब 100% वाटर सोल्यूबल होता है, मतलब 100% जल में घुलनशील होता है। इसका ग्रेनुअल फॉर्म भी आता है cartap hydrochloride का, उसके बारे में फिर कभी बात करेंगे। चलिए दूसरे नंबर पर आता है caldan 50 sp की अल्टरनेटिव। यह caldan 50 sp के अलावा कई कंपनियों की आती है cartap hydrochloride 50% डब्ल्यू पी, जो कोरोमंडल कंपनी की पदान के नाम से आती है, जो किसानों के बीच में बहुत फेमस है। नागार्जुना कंपनी का क्विक के नाम से आती है, सुमिटोमो कंपनी की सुमिताज के नाम से, अदामा कंपनी के बोरेगन एसपी के नाम से और क्रिस्टल कंपनी का निदान के नाम से और कई कंपनियों की आती है cartap hydrochloride 50% डब्ल्यू पी। आपको जो आपके नज़दीकी दुकान में जो मिले वो आप ले सकते हैं। उसमें टेक्निकल एक होना चाहिए cartap hydrochloride 50% डब्ल्यू पी। तीसरे नंबर पर बात करते हैं caldan 50 sp की मोड ऑफ एक्शन के बारे में। cartap hydrochloride के मोड ऑफ एक्शन के बारे में बात करें तो यह एक सिस्टेमिक प्लस कॉन्टैक्ट insecticide है। यह कीटकों के अंदर जाता है और उसके नर्वस सिस्टम को डैमेज कर देता है, जिससे कीटक खाना नहीं बना पाते हैं और अतिशीघ्र उनकी मृत्यु हो जाती है। और इसमें ट्रांसलेमिनार एक्शन भी है। ट्रांसलेमिनार एक्शन मतलब ऊपर से नीचे तक फैलने की क्षमता। बहुत से माइट्स हो गए, थ्रिप्स हो गए, वो पत्ती के नीचे छुपे रहते हैं और ऊपर स्प्रे करने से वो नहीं मरते हैं। तो इसमें क्या होगा, ऊपर स्प्रे करेंगे तो नीचे तक फैल जा, जाता है, पीछे साइड भी आ जाता है, जिससे वो आसानी के साथ यह मार देता है थ्रिप्स को और माइट्स को भी। इस प्रकार से यह काम करता है। अब बात करें caldan 50 sp किस किस इंसेक्ट को मारता है, तो यह धान में तना छेदक को, पत्ता मोड़क, पत्ता लपेटक को मारता है। टमाटर में लीफ माइनर, वाइट फ्लाई को ठीक करता है, मारता है, मतलब बैंगन में सूट एंड फ्रूट बोरर को, जेसिड्स को मारता है, वाइट फ्लाई को मारता है, पत्ता गोभी और फूल गोभी में डायमंड बैक मोथ को मारता है और सकिंग पेस्ट और थ्रिप्स को बहुत ही आ-, आसानी के साथ यह मार देता है। आदि कई कीटों को ये बहुत ही आसानी के साथ मारता है। अब बात करते हैं caldan 50 sp को आप किस किस फसल में स्प्रे कर सकते हैं, तो धान में, मक्का में, गेहूं में, चना में, टमाटर में, बैंगन में, पत्ता गोभी में, फूल गोभी में, मतलब सभी प्रकार की बागवानी वाली फसलों में, अनाजवारी, अनाज वर्गीय फसलों में एवं सब्जी वर्गीय फसलों में आप इसका छिड़काव कर सकते हैं। caldan 50 sp के कॉम्बिनेशन और स्टेज के बारे में बात करें तो cartap hydrochloride को फ्लावरिंग स्टेज के अलावा किसी भी स्टेज में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। बात करें कॉम्बिनेशन की तो आपको हर्बिसाइड के साथ इसका स्प्रे नहीं करना है, बाकी मतलब नहीं मिलाना है, कॉम्बिनेशन नहीं करना है।
बाकी दूसरों के साथ फंगिसाइड के साथ आप मिला सकते हैं। Caldan एसपी की डोज और प्राइस के बारे में बात करें तो cartap hydrochloride की 40 ग्राम दवाई को 15 लीटर पानी में घोलकर प्रति टंकी स्प्रे करना चाहिए, मतलब 20 लीटर पानी के लिए 50 ग्राम दवाई का उपयोग आपको करना चाहिए। वहीं 400 ग्राम दवाई को 180 से 200 लीटर पानी में घोलकर प्रति एकड़ के हिसाब से आपको छिड़काव करना चाहिए। बात करें प्राइस की तो इसकी 500 ग्राम की कीमत लगभग 500 से 600 रुपये के करीब पड़ती है। कीमत कम ज़्यादा हो सकती है स्टेट वाइज। अब बात करते हैं Caldan एसपी के रेन फास्टनेस और रेसिडुअल एक्टिविटी के बारे में। तो cartap hydrochloride का रेन फास्टनेस दो घंटे का है, मतलब दो घंटे के बाद बारिश भी होगी तो यह अपना काम कर लेगा। अब बात करें रेसिडुअल एक्टिविटी के तो 12 से 14 दिन तक यह इंसेक्ट को बहुत ही आसानी के साथ कंट्रोल करता है। तो जानकारी अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट ऑल पर जरूर सेलेक्ट करें। आपका मूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।